टीवी अखबार की मुसीबत अब बढ़ने वाली है। इंडिया गठबंधन के तमाम जो स्ट्रेटजी मेकर हैं, एक कांग्रेस के नेता हैं खेरा, उन्होंने एक ट्वीट किया है कि अब हम किसी भी चैनल पर इंडिया गठबंधन का कोई प्रवक्ता नहीं जाएगा जिस चैनल पर जिस चैनल पर एनालिस्ट के नाम पर बीजेपी, आरएसएस और संघ के लोग हों। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. सोचिए इस देश में मीडिया की हकीकत। इस देश की मीडिया में एससी, एसटी, ओबीसी के लोग नहीं हैं, हिंदू नहीं हैं। इस देश की मीडिया में सिर्फ सवर्ण हिंदू हैं, ये नहीं है जातिवाद। और उसी तरह से खबरें चलती। इस देश में अखिलेश यादव की पार्टी को नहीं दिखाया जाएगा, लालू यादव की पार्टी को नहीं दिखाया जाएगा, मायावती जी की पार्टी को नहीं दिखाया जाएगा, हेमंत सोरेन की पार्टी को नहीं दिखाया जाता। सोचिए, जो लोग आदिवासी, दलित, पिछड़े को हिंदू कहते हैं, उनकी लीडरशिप वाली पार्टियों को क्यों नहीं दिखाते हैं? ये तो बड़ा हिंदुओं को बांटने वाली बात हो गई। अखिलेश यादव हिंदू, लालू यादव हिंदू, चलो स्टालिन के बेटा हिंदू नहीं है तो मान लियो तो पेरियार को मानने वाला, उनका तो अपना सन टीवी ग्रुप है। हेमंत सोरेन तो हिंदू है, लालू यादव तो हिंदू है, मायावती जी तो हिंदू हैं, नीतीश कुमार तो हिंदू है। नहीं, मीडिया की नज़र में वही हिंदू है जो बीजेपी और संघ का समर्थक है। दलित, पिछड़े, आदिवासी कभी उनके नाम नज़र में हिंदू नहीं है। वो हिंदू है सिर्फ वोट देने के लिए और सांप्रदायिक दंगा में इस्तेमाल होने के लिए। और सोचिए मीडिया की हकीकत, जो मीडिया इस देश में बहुजन समाज का क्या होगा। पहले बाबा साहेब मीडिया को कांग्रेस मीडिया कहते थे, आधे से ज़्यादा, आधा से कम सवर्ण लिबरल पत्रकार अभी भी कांग्रेस के साथ है, लेकिन इस देश की मीडिया एससी, एसटी, ओबीसी के साथ कभी नहीं होता है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये जातिवादी, मनुवादी, ब्राह्मणवादी मीडिया है, इससे सचेत रहिएगा तो फायदे में रहिएगा। और सोचिए, जो मीडिया अब कांग्रेस को नहीं दिखा रही है वो एससी, एसटी, ओबीसी, बहुजन समाज को दिखाएगा? ये सबसे बड़ा सवाल है जो मैं आपके सामने छोड़ के जा रहा हूं। और एक एक करके मैं तमाम खबरें बताऊंगा जो सोशल मीडिया पर आज वायरल हैं। और इसलिए मैं कह रहा हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। और तब तक इस बात को आप नहीं समझेंगे जब तक मैं नहीं दिखाऊंगा और एक एक खबर करके बताऊंगा। और ये खबरें बहुत ज़रूरी है आपके लिए, बहुजन समाज के लिए। और इसलिए मैं कह रहा हूँ टीवी अखबार जब तक बॉयकॉट नहीं करेंगे आपके साथ यही होता रहेगा। ये देखिए, प्रिय एंकर्स, यदि आपके किसी शो में संघ विचारक, प्रचारक आदि राजनीतिक विश्लेषक बनकर बैठेंगे तो हम भी राजनीतिक विश्लेषक भेजेंगे। अगर आपको यह स्वीकार नहीं है तो हमें किसी भी शो में कांग्रेस भाग नहीं लेगी। तो ये सोचिए, ये इस तरह के चीज़ें आ रही है। लेकिन सबसे पहले कुछ न्यूज अपडेट दे दूं।
सात सीटों पर काउंटिंग हो रही है। यूपी में घोसी सीट पर समाजवादी पार्टी आगे चल रही है, झारखंड में जेएमएम आगे है, बीजेपी के दिन लद रहे हैं अब, और उसको अब हिंदुओं को एकजुट करना पड़ेगा। और ये देखिए the hallmark, Kamal Haasan ने कहा है कि भैया सबको अपनी बात रखने का हक है, वो उदयनिधि के स्टालिन में आया। तो सोचिए सारे सवर्ण एक साथ हैं, सारे बहुजन अब धीरे धीरे एक साथ हैं। जिस दिन ओबीसी एक तरफ हो गया इस देश में, पेरियार, फुले, अंबेडकर, बाबा साहेब, रामस्वरूप वर्मा, स्टालिन, इन सब की विचारधारा चलेगी। सोचिए, landslide and cloud burst in Himachal because people eat meat, IIT Mandi director, ये ब्राह्मण समाज के हैं, इनका कहना है कि मटन खाने से ये सब हो रहा है। ये वीडियो सुन लीजिए।
भीम आर्मी के लोग नहीं है, ये बाबा साहब के संविधान को मानने वाले नहीं है, ये गद्दार अरब की फंडिंग से पैदा हुए हैं ये।
भीम आर्मी को ये लोग क्या कह रहे हैं, गाली दे रहे हैं, बैनर लगा हुआ है विश्व हिंदू परिषद, मतलब भीम आर्मी वाले हिंदू नहीं है। और सोचिए प्रोफेसर विवेक ने लिखा है, मीडिया कितना अधिक मनुवादी है, प्रिंट, टीवी या यूट्यूब चैनल्स, किसी ने भी आरक्षण पर सकारात्मक स्टेटमेंट को प्रमुखता से न छापा और न ही प्रमुखता से बहस कराए। क्या यह कभी दलित बहुजनों की गोदी में बैठेगा? ये सोचिए, ये है टीवी अखबार की हालत। और ये देखिए, मुझे मंदिर जाने से रोका गया, पुजारियों ने कहा शर्ट उतारो, मैंने नहीं उतारी, मैं मंदिर के बाहर से ही हाथ जोड़कर चला आया। यह मानवीय प्रथा है। सिद्धारमैया कांग्रेस के मुख्यमंत्री थे, हैं अभी। खड़गे साहब ने भी बयान दिया है। तो ये तमाम सोशल मीडिया पर जो वायरल खबर, बीजेपी ने अब तक अड़सठ मुख्यमंत्री बनाए जिसमें इक्कीस ओबीसी हैं, जबकि कांग्रेस ने दो सौ पचास मुख्यमंत्री बनाए जिसमें तैंतालीस ओबीसी है। तो पार्टी कोई हो, सवर्ण लीडरशिप वाली पार्टियों में बहुजन की कोई स्थिति नहीं है। जाति एक ऐसा राक्षस है जो आपका रास्ता रोकेगा ही नहीं बल्कि काटेगा। जब तक आप इस दैत्य का वध नहीं करते, आप न राजनीति में सुधार कर सकते न आर्थिक सुधार। Doctor Ambedkar annihilation of caste, इसलिए जात जो जाति जो धर्म जाति की श्रेष्ठता को स्थापित करे की बात करे, उस धर्म को नष्ट जरूरी है। ये एनालिसिस ऑफ कास्ट में बाबा साहेब ने लिखा है, मैं नहीं कह रहा हूं कि जो धर्म जाति की श्रेष्ठता को साबित करे, कौन धर्म करता है बताइए आप लोग। शाहरुख खान ने, सोचिए आज सबसे ज्यादा सूरज एंगडे की तस्वीरें भी दिखाऊंगा, दुनिया कांस फिल्म फेस्टिवल में उन्होंने चमत्कार किया है। और शाहरुख खान की फिल्म ने में ईवीएम से लेकर किसान और उन्होंने मोर्चा खोल दिया है। शाहरुख खान की एक फिल्मी वीडियो ने पूरी IT cell गोदी मीडिया की हवा निकाल दी है। एक डायलॉग ने पहला थप्पड़ जड़ा और अब ये मोनोलॉग ने सरकारी नफरत के कारीगरों की मेहनत पर पानी फेर दिया। एस आर के दुनिया भर में भारत का सबसे बड़ा आइकॉन है। भक्त मंडली की हवा निकल रही है। सोचिए, बड़ा फिल्म आई है, उसमें ईवीएम पर भी बात है, जातिवाद पर बात है, किसानों पर बात है, वोटिंग राइट्स पर बात है। और 2019 लोकसभा चुनाव से पहले मोदी सरकार ने खर्च के लिए आरबीआई से मांगे थे 2 से 3 लाख करोड़। पूर्व की सरकारों के दौरान जमा पैसा भी मांगा था। बीराचार पूर्व डिप्टी कमिश्नर ने बोला। और सोचिए, आखिर कब तक ये अत्याचार सहेंगे? युवक का अपहरण कर मुंह पर पेशाब किया, पता कीजिए ये हिंदू धर्म में किस जाति का था। इसलिए कह रहा हूं इस देश में जाति काम करता है। ये मंडल बनाम कमंडल का युग है। एक तरफ मंडल समानता, सामाजिक न्याय, महिलाओं के अधिकार की बात करता है, दूसरी तरफ कमंडल है जो नफरत, जातिवादी, स्त्री विरोधी की विचारधारा रखता है। और ये देखिए, सोचिए, ये राजा, अब देश के समस्त बहुसंख्यक लोगों को एकजुट होकर असमानता के खिलाफ आवाज उठानी होगी, तभी समस्या का छुटकारा मिलेगा। जो धर्म आपको नीच कहे उसको छोड़ दीजिए, जो जाति श्रेष्ठता कहे। और सोचिए, ब्राह्मण भंगी एक समान, हजारों वर्षों से किस तरह से ये इस तरह के लोगों को जातियों में बांट दिया गया, ये सबसे बड़ा सवाल है। इंद्रदेव सिंह ने लिखा है, इस देश में सबको बराबर की जाति बनाना पड़ेगा। इस देश में जिन्होंने जाति बनाई, जब तक भेदभाव है तब तक आरक्षण रहेगा। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये आरएसएस के प्रमुख भागवत मोहन भागवत कह रहा है। हरियाणा सीएम से महिला ने कहा फैक्ट्री लगवा दीजिए, रोजगार मिलेगा। खट्टर बोले चंद्रयान चार जाएगा, उसी में तुम्हें भेज दूंगा। तो सोचिए किस किन लोगों ने जातियां बनाई, किन लोगों ने जाति सूचक शब्द बनाए, किन लोगों ने जाति सूचक मुहावरा बनाए, ये सबसे बड़ा सवाल है। और ये तस्वीरें देखिए, पढ़ने लिखने का जब मौका मिलता है, सूरज एंगडे की तस्वीर है कांस फिल्म फेस्टिवल में। My dear friends, panther Suraj Hegde is in Hollywood upcoming movie Origin. इसमें जातिवाद की कहानी है। अस्सी वेनिस फिल्म फेस्टिवल इटली, इस पर इनको ऑडिशन दिया गया, खड़ा होकर लोगों ने तालियां बजाई है। तो सूरज एंगडे पहुंच गए वहां और वो फिल्में बना रहे हैं। शाहरुख खान ने आर्यन खान का बदला जवान फिल्म के माध्यम से लिया है। क्रोनी कैपिटलिज्म, अडानी मोदी और करप्शन पर हमला किया। सीधे तौर पर कफील खान सेना और किसानों के समर्थन में उतरे हैं और वोट का महत्व समझाया है। अब अंधभक्त बायकॉट कर सकते हैं। तो शाहरुख खान की भी बड़ी चर्चा हो रही है, सोचिए। और ये है जगदानंद सिंह, सवर्ण समाज से आते हैं, आरजेडी के नेता हैं। उन्होंने कहा कि हम हे राम वाले हैं, जय श्री राम वाले नहीं। और उन्होंने कहा कि आरजेडी तिलक लगाकर घूमने वाले ने देश को गुलाम बनाया है, मंदिर बनाने से देश नहीं चलेगा। इसको विवादित बनाया बयान बनाया जा रहा है। सोचिए, स्कूल बनाने की बात कहना विवादित बयान है। वो कह रहे हैं सरकार का काम तो स्कूल बनाना है, अस्पताल बनाना है। और ये तस्वीरें देख लीजिए, सूरज एंगडे की है, हम वीडियो नहीं दिखा सकते हैं, स्क्रीनशॉट दिखाइए किस तरह से उनको सम्मान मिल रहा है दुनिया के पटल पर। और संघ और मोदी के अंध समर्थक कम से कम दस ऐसे चेहरे हैं जो राजनीतिक विश्लेषक बनकर टीवी पर बैठे रहते हैं। इन लोगों का विरोध होना चाहिए। और सोचिए, जिस खाली में थाली में खाना खिलाया जाएगा उस थाली के चांदी की थाली में जो भारत का जो कंचन अशोक स्तंभ को उकेरा गया है, ये अपमान है। और इंडिया अंग्रेजी नाम है और सेंट्रल विस्टा ऋग्वेद के पेज नंबर इकहत्तर से लिया हुआ है। ओम सुधा ने ट्वीट किया है, मुझे मंदिर नहीं जाने दिया गया। और सोचिए किस तरह से इस देश में बहुजन समाज को बदनाम किया गया है। मैं इसीलिए कह रहा हूँ सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। लेकिन धीरे धीरे अब लोग बोलने लगे हैं। शाहरुख खान ने मोर्चा खोल दिया है।
कब तक आप किसी को डरा के रखिएगा, बहुत दिन तक लोग डरते नहीं हैं। और सोशल मीडिया पर लगातार लोग बात कर रहे हैं और स्टालिन को बहुजन समाज पूरा एकजुट है, उनको समर्थन भी मिल रहा है। और ये शख्स देखिए, विहिप के लोगों द्वारा भीम आर्मी को गाली गलौज किया जा रहा है, इस पर कोई कार्रवाई नहीं होगी, ये सबसे बड़ा सवाल है। और आप यहाँ भारत में जाति सूचक शब्द बोलकर रह सकते हैं, लेकिन दुनिया के दूसरे देशों में नहीं रह सकते हैं। तो सोशल मीडिया पर जो सबसे वायरल खबरें हैं वो शाहरुख खान की खबरें हैं। शाहरुख खान की फिल्म ने किस तरह से जातिवाद, क्रोनी कैपिटलिज्म, ईवीएम, किसानों के मुद्दे उठाए हैं, सेना के मुद्दे उठाए हैं, उसको लेकर लोग उसको देखने जा रहे हैं और अब धीरे-धीरे लोग आवाज़ उठाने लगे हैं। तो सोचिए, शाहरुख खान अल्पसंख्यक समाज से हैं, तो दलित, पिछड़ा, आदिवासी सब एक साथ एकजुट हो रहा है, सब एक भाषा में बोल रहा है। लेकिन जो टीवी, अखबार, मीडिया, जुडिशरी, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में जिनका कब्जा है, वो अपने जातीय हितों की रक्षा कर रहे हैं। वहीं सूरज एंगडे को कांस फिल्म फेस्टिवल में जिस तरह का समर्थन मिला है वो भी सोशल मीडिया पर वायरल खबरें, इसलिए मैं कहता हूँ सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया, सोशल मीडिया ही bahujanmedia. लेकिन सबसे बड़ी खबर आ रही है, घोसी में समाजवादी पार्टी आगे चल रही है, झारखंड में जेएमएम का कैंडिडेट आगे चल रहा है। तो 7 सीटों पर बाईपोल हो रहा है, उस पर भी मैं आपको बताऊंगा जब नतीजे आ जाएंगे। मैं टीवी अखबार की तरह झूठ नहीं बताऊंगा। जी ट्वेंटी की बैठक हो रही है, पूरी दुनिया के लोग आ रहे हैं, लेकिन सोचिए टीवी अखबार एक पार्टी विशेष की चर्चा कर रहा है। ये टीवी अखबार इस देश में मनुवादियों का अड्डा है, वहाँ बहुजन समाज के लिए कोई स्पेस नहीं है। सोचिए, मायावती हिंदू हैं, अखिलेश हिंदू हैं, लालू यादव हिंदू हैं, मंदिर मंदिर जाते हैं, तेजस्वी यादव जाते हैं, इनको कोई वोट देगा? कौन जाति के नाम पर वोट करता है? कौन शादी ब्याह जाति के नाम पर करता है? जाति बनाई किसने? जाति के नाम पर शोषण किसने किया? और जातियां आई कहां से? जो भी धर्म किसी के साथ भेदभाव, जाति की श्रेष्ठता, किसी को ऊंच नीच माने, वो धर्म नहीं हो सकता है। और अगर आपका वो धर्म है और वो मुझे नीच कहता है तो मुझे मानने के लिए आप मजबूर नहीं कर सकते हैं। और यही अब बहुजन समाज S C S T O B C कह रहा है और वो अपने हक अधिकार के लिए जागरूक हो रहा है। इन तमाम बड़ी खबरों पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।